हेलो दोस्तो यूर वेलकम टू अवर यूटूब चैनल गोपार शर्माशो यहाँ पे दोस्तो एसे जितने भी स्टूडेंट है जिनोंने इस साल एडमिशन लिया है आप सभी के आईडी कार्ड और आपकी जो फी रिसिप्ट है ये रिलीज कर दी गई है आप अपने फी रिसिप्ट और आईडी कार्ड को डाउनलोड कर सकते हैं कम्प्लिट इन्फोर्मेशन आपको इस वीडियो के थूरू मिलने वाली है कि किस तरह साब अपने आईडी कार्ड को डाउनलोड कर सकते हैं आपकी classes के बारे में आपके जो centers है कहां कहां आपके centers जा सकते हैं complete information आपको इस वीडियो के थुरू मिलने वाली है और ऐसे भी student होंगे जिनका भी payment जो है pending में so हो रहा होगा तो आखिर ऐसा क्यों so हो रहा है complete information हर एक चीज़ के बारे में आपको information इस वीडियो के थुरू मिल आपको इस चैनल के थुरू provide के जाती है जैसी अगर आप चैनल को सब्सक्राइब कर लेते हैं आपको notification भी आता है bell icon को प्रेस करके तो चलिए दोस्तों बिना किसी देरी के वीडियो को शुरू करते हैं यहां पे आप देख सकते है एसोल की official site पे आने के बाद दोस्तों यहां पे आप पोर्टल पे आएंगे पोर्टल पे आने के बाद दोस्तों यहां पे आपका एक यूजर नेम रेजिस्टर यूजर नेम दिया होगा पासवर्ट दियोगा जो कि आपको पता होगा यह दोने चीज़े फिल कर देने के बाद यहां पे जो एक capture दिया है इस capture को यहाँ पर fill कर देने के बाद आपको login कर लेना है तो यहाँ पर एक second रुके हैगा दोस्तों मैं login हो जाता हूँ तो यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते login हो चुका हूँ login होने के बाद यहाँ पर application के जो summary होगी हो यहाँ पर देख सकते हैं जिसमें आपका control role number दिया होगा किस course के लिए आपने apply क्या है और आपका regional center है यह क्या है इसकी detail यहाँ पर दी होगी अब यहाँ पर दोस्तों आपको payment acknowledgement जो कि आपका payment fee receipt है इसको यहाँ पर click करके आप download कर सकते हैं आपका जो id card है इसके उपर click करके आप अपना id card जो है वह यहाँ पर download कर सकते हैं तो यहाँ पर download करके देखते हैं दोस्तों एक शेकर यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं फिर receipt जो आपकी download हो चुकी है जिसमें आपका control number program name further name mother name mailing address email id आपने कौन से course offer किये हैं या study material के बारे में payment details यहाँ आपको दे दी गई है आपके payment receipt में फिर receipt में अब यहाँ पर दोस्तों आप देखेंगे अपने receipt में तो यहाँ पर कहीं पर भी आपका आपका इसोल का roll number नहीं कहीं आपका बार कॉर्ड नहीं आपका जो एक्जाम जो आपका study center वह यहाँ पर नहीं लिखा हुआ है ति यह होगे आपका payment receipt और दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं यह आपका ID कार्ड जो कि आप download करके देखेंगे ति यहाँ पर दोस्तों आ यहाँ पर दिया है यहाँ पर आपके फोटो दी रही होगी आपका gender semester address सब चीज यहाँ पर आपका जोए दिया हुआ है अब इसी अपने admit का अपने ID कार्ड में देखेंगे दोस्तों तो यहाँ पर कहीं पर भी आपका एसोल का roll number नहीं आपका कहीं बार कोड दिया है नहीं जिन जिन student ने admission लिया तो उनका same SI ID कार्ड रिलीस किया गया था उनका भी जो आइसोल का roll number बार कोड उनको message के थूरू inform किया गया था और आपके जो study centers होंगी classes होंगी उसके बारे में भी जो है एसोल ने message करके बताया गया था यहां पर आपको किसी भी चुछ के लिए परिशान नहीं होना है अभी आपको बिल्कुल चिल रहना है यहां पर अभी आपको जो है केवल यह जो दोनों चीज़े बताएगे फिर रिसिप्ट और ID कार्ड इनको केवल download करके रख लेना है दोस्तो चैनल को जरू सब्सक्राइब कर लीजेगा ताकि आपको हर एक छोटी सी छोटी अपडेट आपको दे दी जा सके हैं यह था इन्फोर्मेशन दोस्तो आपकी ID कार्ड और फी रिसिप्ट के रिगार्डिंग इस वीडियो में केवल इतना ही कोई भी डाउट रहता ह आप हमें कमेंट कर सकते हैं टेलिग्राम पर जोइन कर सकते हैं इंस्टा पर जोइन कर सकते हैं उनसे भी का लिंक आपको डिस्क्रिप्ट्प्शन बॉक्स में देखने को मिल जाएगा तो इस वीडियो में केवल इतना ही दोस्तो